दोस्तों, क्या आपने मॉलीवुड के बारे में सुना है? नहीं, यह मलयालम उद्योग है जो केरल में स्थित है। आज की बात मलयालम उद्योग के ही बहुमुखी अभिनेता में से एक के बारे में है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं गोपी सुरेश के बारे में तो बने रहें आज की हमारी इस वीडियो में अंत तक। आज हम आपको उनकी कुल संपत्ति के साथ साथ और भी उनकी कई चीजों से रूबरू करवाने वाले हैं। Suresh Gopi एक लोकप्रिय बॉलीवुड अभिनेता हैं जिन्होंने उद्योग में काफी संख्या में फिल्में की हैं और लोगों के दिमाग को उड़ा दिया है। वह एक गायक भी हैं और काफी समय से राजनीति में भी हैं और अब भाजपा का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। Suresh Gopi का जन्म 26 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को केरल में हुआ। बाल कलाकार के रूप में बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की। यह फिल्म एक रिक्शा चालक के संघर्ष की कहानी थी। दोस्तों, अगर हम गोपी सुरेश के परिवार के बारे में बात करते हैं तो उनके परिवार में उनके माता-पिता, उनकी पत्नी, उनके भाई, उनके बच्चे रहते हैं। उनके पिता का नाम गोपीनाथन पिल्लई है और उनकी माता का नाम ज्ञान लक्ष्मी अम्मा है। उनके भाइयों का नाम सुभाष गोपी, सुनील गोपी और सनील गोपी है। उनकी पत्नी का नाम राधिका नायक है। उनकी तीन बेटियां हैं, लक्ष्मी सुरेश, भाग्य सुरेश, भवनी सुरेश और उनके दो बेटे भी हैं जिनका नाम है गोकुल सुरेश, माधव सुरेश। उनके पिता एक फिल्म वितरण हैं और सुरेश ने और सुरेश ने साल उन्नीस सौ नब्बे में राधिका नायक से शादी की। राधिका एक प्लेबैक सिंगर हैं। दंपति के कुल पांच बच्चे हैं। उनके एक बच्चे लक्ष्मी की एक कार दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। वह डेढ़ साल की थी। सुरेश ने अपनी स्कूली शिक्षा और कॉलेज की पढ़ाई केरल से ही कंप्लीट की थी। सुरेश ने अपने पूरे करियर में कई फिल्मों में काम करने के अलावा कुछ तेलुगु और तमिल फिल्मों में भी काम किया है। युवा उन्हें प्रेरणा के रूप में भी देखते हैं। ऐसे वह अभी भी अभिनय के प्रति अपने मनोबल और उत्साह को ऊंचा बनाए रखते हैं। दोस्तों, अगर हम गोपी सुरेश के घर के बारे में बात करें तो वह केरल में रहते हैं। केरल में उनका एक आलीशान घर है, जैसा कि आप वीडियो के जरिए भी देख सकते हैं और घर की कीमत का अंदाजा तो आप लगा ही सकते हैं। दोस्तों, अगर हम उनकी कुल संपत्ति पे नजर डालें तो उनकी संपत्ति 0.5 मिलियन है, जो कि एक मिलियन डॉलर होती है। दोस्तों, उनका कार कलेक्शन भी काफी अच्छा है। उनके गैरेज में कई महंगी और लग्जरियस कारें मौजूद हैं, जैसे कि आप कार की फोटोज देखकर कार की कीमत का अंदाजा तो लगा ही सकते हैं। वेल दोस्तों, आपको गोपी सुरेश की मूवी कैसी लगती है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही तमाम ऐसी और खबरों को पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।